दोस्तों, आपको पता ही है कि यूपीआई सिर्फ और सिर्फ आधार कार्ड से बना सकते हैं, जिसमें आपको कोई भी एटीएम कार्ड की ज़रूरत नहीं है। लेकिन दोस्तों, आधार कार्ड से यूपीआई आप उन्हीं बैंकों में बना सकते हैं जिस बैंक में Aadhaar UPI आई है। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में बात करेंगे कि अभी तक कितने बैंकों में Aadhar UPI का फीचर आई है। तो चलिए दोस्तों, एनपीसीआई के द्वारा जारी लिस्ट को देखते हैं। दोस्तों, ये लिस्ट हम आपको एनपीसीआई के पोर्टल से दिखा रहे हैं। ये लिस्ट एनपीसीआई के द्वारा जारी किया गया है। तो चलिए दोस्तों, देखते हैं पहले बैंकों के नाम को कि किन किन बैंकों में आया हुआ है। तो दोस्तों, लिस्ट में सबसे ऊपर ही आप देख रहे हैं लिखा है live bank supporting Aadhaar OTP, और उसके नीचे लिखा है लाइव बैंक्स, उसके नीचे बैंक्स इनेबल्ड इन प्रोडक्शन। तो दोस्तों, बैंक में सबसे पहला बैंक का नाम है Andhra Pragati Gramin bank, AU small finance bank, Bandhan bank limited, bank of Maharashtra, Baroda Rajasthan Kshetriya Gramin bank, Canara bank, Catholic Syrian bank, central bank of India, Chaitanya Godavari Gramin bank, Dhanlaxmi bank, Equitas small finance bank, federal bank, Indian bank, IndusInd bank, Jio payment bank, Karnataka bank limited, Karnataka Gramin bank, Karur Vysya bank, Kerala Gramin bank, Maharashtra Gramin bank, Paytm payments bank, Punjab and Sind bank, Punjab national bank, Rajasthan state cooperative bank, Shivalik small finance, south Indian bank, Suryoday small finance bank, Tamilnad mercantile bank, the Cosmos cooperative bank limited, the Gayatri cooperative urban bank limited, UCO bank, union bank of India, Kotak Mahindra bank, HDFC bank, Andhra Pradesh Gramin Vikas bank, Baroda Uttar Pradesh Gramin bank, city union bank, Indian overseas bank. तो दोस्तों, ये हमने जितने बैंकों के नाम बताया, ये टोटल जो है थर्टी नाइन बैंक है, मतलब उनतालीस बैंक है जिसमें Aadhar UPI की फीचर आ चुकी है। तो दोस्तों, आप इतने सारे बैंकों में आधार कार्ड से यूपीआई आईडी बना सकते हैं। दोस्त, दोस्तों, Aadhar UPI पहले सिर्फ भीम ऐप में बनता था, लेकिन अब आप सभी यूपीआई ऐप जैसे कि फ़ोनपे, गूगल पे, पेटीएम और अमेजन पे में भी आप आधार कार्ड से यूपीआई आईडी बना सकते हैं और यूपीआई का मज़ा ले सकते हैं। लेकिन दोस्तों, यूपीआई का मज़ा लेने से पहले अगर आप चैनल पर नए हैं और अभी भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ यार आप चैनल को सब्सक्राइब करके और बेल आइकन को प्रेस करके जाइएगा। दोस्तों, मिलते हैं फिर से नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ। इस वीडियो में इतना ही। वीडियो देखने के लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद।